नमस्कार दोस्तों, bseb यानी कि बिहार बोर्ड ने मैट्रिक का रिजल्ट आज लाइव कर दिया है। इस रिजल्ट को बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफ़ेसर चंद्रशेखर द्वारा लाइव किया गया है। यह रिजल्ट आज यानी कि 31 मार्च को जारी किया गया, जिस दौरान शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के साथ BSEB के अध्यक्ष आनंद किशोर और साथ ही अन्य कर्मचारी मौजूद रहे हैं। आपको बता दें कि बिहार बोर्ड ने इस रिजल्ट को जारी करने के साथ अपना ही रिकॉर्ड एक बार फिर से तोड़ दिया है। दरअसल इस रिजल्ट को जारी करने के साथ ही बिहार बोर्ड लगातार पांचवी बार BSEB बोर्ड मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट सबसे पहले जारी करने वाला बोर्ड बन चुका है, जिससे कि छात्रों को काफ़ी ज़्यादा मदद मिल जाती है, क्योंकि आगे की पढ़ाई के लिए एडमिशन में छात्रों को इस रिजल्ट की वजह से भटकना नहीं पड़ता, क्योंकि कोविड नाइन्टीन में भी लोगों ने रिजल्ट की देरी की वजह से काफ़ी सफ़र किया था। मगर उस दौरान भी BSEB ने अपने किसी भी छात्र को निराश नहीं किया था, क्योंकि BSEB ने परीक्षा भी समय से लिया और रिजल्ट भी जल्दी समय से जारी कर दिया था। और इस बार भी लगातार BSEB ने सबसे जल्दी रिजल्ट जारी कर दिया है। बता दें कि पिछले साल भी BSEB बोर्ड ने 31 मार्च को अपना रिजल्ट जारी कर दिया था और इस बार भी 31 मार्च को ही अपना रिजल्ट जारी किया है। वहीं अभी से कुछ साल पहले की बात करें तो साल 2020 में BSEB ने 26 मई को अपना रिजल्ट ऐड किया था, लेकिन वहीं 2021 में काफ़ी जल्दी यानी 5 अप्रैल को ही रिजल्ट रिलीज कर दिया था। और वहीं 2022 और 2023 इन दोनों वर्षों में BSEB द्वारा मैट्रिक का रिजल्ट 31 मार्च को रिलीज कर दिया गया है। बता दें कि बिहार बोर्ड में उनके परीक्षा व्यवस्था और सुधारों के लिए BSEB के अध्यक्ष आनंद किशोर को Prime Minister Award for Excellence in Public Administration Award से भी सम्मानित किया गया है। और इस बारे में बिहार बोर्ड जो है वो काफ़ी उत्साहित दिख रही है। साथ ही बिहार बोर्ड के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो भी काफ़ी उत्साहित हैं, क्योंकि BSEB हर साल और भी बेहतर होते जा रहा है, जिसके साथ नए नए रिकॉर्ड भी बनाते जा रहा है। बता दें कि बिहार बोर्ड ने अपने पासिंग परसेंटेज में अपना खुद का ही रिकॉर्ड तोड़ दिया है, क्योंकि इस बार इस परसेंटेज में काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी देखी गई है। वहीं कुछ वर्ष पहले तक अगर बात करें पासिंग परसेंटेज की तो साल 2018 में पासिंग परसेंटेज जो आया था वह काफ़ी ज़्यादा चिंताजनक था, क्योंकि केवल उनहत्तर परसेंट स्टूडेंट्स थे जो BSEB बोर्ड में पास हो सके थे। लेकिन अगर अब की बात करें तो पासिंग परसेंटेज के जो आंकड़े हैं वह बदल चुके हैं, क्योंकि अभी का पासिंग परसेंटेज की बात करें तो वह इक्यासी दशमलव चार परसेंट हो चुका है, जिसे साफ देखा जा सकता है कि BSEB के जो बच्चे हैं उनमें कितना ज़्यादा सुधार हो चुका है।